Hello everyone, good morning and welcome back to my channel. और लीजिए सुबह सुबह आज मैं ऊपर वाले किचन में आ गई थी सारा सामान लेके, क्योंकि आज ऊपर वाले किचन में ही मैं बच्चों के लिए टिफ़िन बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैं पास्ता के लिए सामान ले आई थी। एक्चुअली आज ना टमाटर तो थे नहीं घर पे, तो टमाटर प्योरी मैं नहीं बना पाई, तो इसलिए कुछ केचप एंड सॉस इनसे ही मैं रेड सॉस पास्ता बनाने की कोशिश कर रही हूँ। बट वो उतना ज़्यादा प्योरी तो देखो नहीं बना, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा केचप एंड सॉस ये सब यूज़ नहीं किया, बहुत कम कम ही यूज़ किया, क्योंकि ज़्यादा बच्चों को नहीं देना चाहिए। तो थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में ही डाला। हालांकि बच्चों को थोड़ा सा बाद में उन्होंने बोला कि मम्मा जैसा आप नॉर्मली बनाते हो ना वैसा नहीं बना, थोड़ा ड्राई ड्राई बना, क्योंकि मैं टमाटो प्योरे उसमें नहीं डाल पाई। लेकिन बच्चों की डिमांड थी कि हमको पास्ता ही चाहिए, इसलिए थोड़ी सी बस उनको कोशिश करके फिर डाल दी मैंने। और यहाँ पे देखिए मैंने पास्ता निकाल लिए हैं, बॉईल होने के लिए रख दिए हैं उधर साइड में। और सब्जियाँ जो हैं वो काट रही हूँ मैं यहाँ पे। आ, कुछ सब्जियाँ मैं लेकर आई थी जब मैंने बिरयानी बनाई थी, उन्हीं में से बच गई थी। काफ़ी मैंने सारे <laughs> काफ़ी सारी रेसिपीज़ मैंने बना ली इन सब्जियों से। और उस टाइम पे लगा था कि यार इतनी महंगी महंगी सब्जियाँ मैं लाई हूँ, बट मैंने कम से कम चार पांच रेसिपीज़ इनकी बनाई, सारी बहुत ही अच्छे से बनी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपीज़ बनी। तो वेजिटेबल्स मैं यहाँ पे कट कर रही हूँ, तीनों तरह के शिमला मिर्च हैं, साथ में बेबी कॉर्न है, गाजर हैं, प्याज हैं, ये सब सारी चीज़ें मैंने इस तरीके से ना जैसे हमारे पास्ता थे ना वैसे ही लंबे लंबे काट लिए और साइड में रख दिए हैं। और यहाँ पे देखो पास्ता का जो पानी है वो भी बॉईल हो गया है, तो इसमें मैंने थोड़ा सा तेल डाला। <laughs> ऊपर मेरे पास सरसों का तेल ही रखा था तो मैंने सरसों का तेल ही डाल दिया और फिर इसमें पास्ता बॉईल होने के लिए रख दिए। उसके साथ ही मैं नमक भी डाल दूँगी ताकि अच्छे से पास्ता के अंदर नमक चला जाए और हमारे पास्ता जो हैं वो थोड़े से नमकीन नमकीन से हो जाए और बहुत ही टेस्टी से ये बने। तो ये लीजिए पास्ता इधर एक साइड बॉईल हो जाएंगे, तब तक हम हमारी वेजिटेबल्स भी सौटे कर लेते हैं। तो यहाँ पे फिर से मैंने सरसों का तेल ही लिया है और काफ़ी मतलब मैंने जब इसका शॉर्ट Video डाला था ना तो लोगों ने कमेंट किया था कि आपको ऑलिव ऑयल यूज़ करना चाहिए था, आपको बच्चों को सॉस नहीं देना चाहिए था, बच्चों को पास्ता नहीं देने चाहिए। मतलब काफ़ी ज़्यादा ट्रोल हुई मेरी ये रेसिपी, बट चलो कोई नहीं, ट्रोल हुई तो क्या, थोड़ा सा वायरल तो हुई <laughs> बट कोई नहीं, थोड़ा मतलब क्या होता है ना, बच्चों को वेजिटेबल्स तो देखो खिलाना ही चाहिए, साथ में पास्ता जो होते हैं वो सूजी से ही बने हुए मैं लेकर आती हूँ। अब उस पर लिखा तो यही रहता है कि सूजी से बने हुए हैं, मैदा वाले पास्ता नहीं है।
तो कोशिश तो मेरी यही रहती है कि मैं उनको हेल्दी हेल्दी ही सब दूँ। तो सूजी का देखकर ही मैं तो लाती हूँ पास्ता, बाकी क्या है इसके अंदर मुझे समझ नहीं पता। अगर आप लोगों को लगता है कि अनहेल्दी होता है तो मुझे तो यही है कि सूजी से बने हुए हैं। फिर मैंने पास्ता सॉस इसमें डाला, पास्ता पिज़्ज़ा सॉस जो आता है ना वो, तो सबने कमेंट किया कि ये नहीं डालना चाहिए, बच्चों को ये नहीं देना चाहिए। तो मैं आपको बता दूँ कि मैंने बहुत कम क्वांटिटी में पहली बार तो इसको यूज़ किया है। साथ ही आ, मैं अपने बच्चों को पास्ता या मैगी, कोई भी नूडल्स ये सब ना लाइक महीने में या दो महीने में एक बार उनको चेंज कुछ करने के लिए ही देती हूँ। बहुत ज़्यादा उनको ये सारी चीज़ें मैं खुद भी नहीं बना कर देती हूँ। मैंने हमेशा अपने व्लॉग्स में यही कहा है कि मैं ज़्यादा जितना हो सके उतना रोटी ही देती हूँ, इसलिए मेरी बहुत ज़्यादा लंच बॉक्स रेसिपीज़ नहीं आती हैं, क्योंकि नॉर्मल वही हमारी रोटी सब्ज़ी और बच्चों को, मेरे बच्चों को तो इनफैक्ट सब्ज़ियाँ भी बहुत ज़्यादा उनको वो नहीं पसंद, उनको आलू की सूखी सब्ज़ी हो गई या भिंडी की हो गई, इनफैक्ट अर्नव को तो आजकल भिंडी भी नहीं पसंद है। तो ऐसे बहुत कम सब्जियां उनको पसंद आती हैं, तो वही मैं बनाती हूँ। तो डेली डेली वो सब मैं नहीं दिखा पाती हूँ क्योंकि सेम ही रूटीन हो जाएगा, इसलिए कभी-कभी बीच में जैसे कुछ उनका जो डेली रूटीन की सब्जियाँ या कुछ रेसिपीज़ हटकर मैं बनाती हूँ तो वो मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। बाकी तो देखो मेरा वही रूटीन रहता है, हफ्ते में कम से कम कोशिश करती हूँ कि चार बार तो उनको रोटी दूँ और बीच में राइस हो जाता है एक बार, एक बार अप्पे हो जाता है, इडली फ्राई, इडली या डोसा, ये सब हो जाते हैं। तो ऐसे थोड़ा-थोड़ा मैं उनको चेंज देती रहती हूँ। फिर हस्बैंड का यहाँ पे टिफ़िन बनाया मैंने, इसमें तुरई की सब्ज़ी थी, खीरा, साथ में लहसुन की चटनी, छाछ दी उनको और रोटी दी थी। और फिर मैंने यहाँ पे ना गांव से मिर्ची मंगाई थी, तो ये देसी मिर्ची हमारे गांव से ही आती हैं, तो इनको मैंने वॉश किया। अभी पानी की मिर्ची तो मैंने दो तीन बार डाल ली थी, अभी डली हुई थी, तो मैंने सोचा कि इस बार पानी की मिर्ची तो नहीं डालूँगी। तो बस ऐसे ही इनको वॉश करके फिर इनके डंठल तोड़कर और सुखाकर इनको अच्छे से, मतलब पानी नहीं रखना है, फैला दूँगी सूखने के लिए। फिर इनके डंठल तोड़कर फिर इनको डब्बे में रख दूँगी मैं। तो आराम से ये पंद्रह बीस दिन तक चल जाती हैं फ्रिज में सब्जियों में यूज़ करने के लिए, या फिर बेसन की मिर्ची हो या आलू की मिर्ची हो, इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो। और नॉर्मली मिर्ची तो आपको पता ही है कैसे भी यूज़ कर सकते हैं उसको, तो उसका तो मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। बट इस तरीके से आप स्टोर करोगे ना तो पंद्रह बीस दिन ये आराम से चल जाती हैं। तो यहाँ पे डाइनिंग टेबल पे मैं इनको फैला देती हूँ ताकि ये आराम से सूख जाएँ, एक घंटे में सूख जाएंगे। और देखो बीच बीच में ना कुछ कुछ ख़राब भी निकल रही थी तो मैंने उनको छांट दिया। फिर ऊपर आई तो यहाँ पे देखो सुबह पास्ता बनाए थे ना, उसी उन्हीं के बर्तन रखे हुए थे, तो सोचा कि इनको भी वॉश कर देती हूँ। और ये मेरे साथ ना मूंगफली का बहुत ही ज़्यादा लोचा हो गया। मूंगफली एकदम जो कच्ची वाली मूंगफली आती है ना, वो मैं लेकर आई थी, तो ऑलरेडी वो उनमें पानी होता है थोड़ा। और फिर ना मैंने उनको, मैंने सोचा था कि मैं नमक में उनको सेक लूँगी, बट जैसे ही मैंने नमक में उनको सेका वो पूरा उन्होंने पानी छोड़ दिया। चार पाँच दिन से मैं उनको ट्राई कर रही थी कि सूखे पानी तो मैं इसको सेक लूँ, लेकिन उनके अंदर तो नमक घुस गया, लेकिन वो ढंग से सिकी भी नहीं और एकदम गीली गीली सी पानी उनका हो रहा था। तो मैंने सोचा कि अब छोड़ो, फिर मैंने नमक जितना सूखा वो तो छान कर निकाल लिया, बाकी मैंने मूंगफलियों को वॉश करके और धूप में रख दिया सूखने के लिए। तो ये मेरे साथ थोड़ा सा ना कई बार ऐसे होता है ना कि दिमाग लगाते हैं कुछ कुछ करने के लिए, लेकिन दिमाग लग उतना <laughs> वो सक्सेसफुल हो ना हो समझ में नहीं आता। तो यही सब चीज़ें सोचते सोचते कि क्या हुआ, क्या कैसे खाऊंगी अब मैं उनको। लेकिन मुझे तो मूंगफली इनफैक्ट किसी भी हाल में पसंद है, मतलब कच्ची हो, पक्की हो, बॉयल हो, सिकी हो, कैसी भी हो, मैं मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है मूंगफलियाँ, तो मैं तो खा लूँगी उनको। और यहाँ पे देखो, मैं जब ये वीडियो एडिट कर रही थी तो मुझे लग रहा था कि मेरे बहुत ज़्यादा बाल ना झड़ रहे हैं आजकल। और अनवी फिर मेरी चुटिया बनाने लग गई, क्योंकि आज चली गई है लाइट, जो कि आने वाली है शाम को तीन बजे। तो अभी हमारे पास करने को कुछ नहीं था क्योंकि वाईफाई नहीं चल रहा, तो मेरे रेसिपीज़ या वीडियोस अपलोड होंगे नहीं। तो एडिट तो मैंने कर लिए थे, लेकिन बाकी थोड़ा थोड़ा मैं काम भी अपना करते जा रही थी। और अनवी को सूझ रहा था कि वो मेरी कोई हेयर स्टाइल बनाए, तो मैं उसको बोलती रहती हूँ कि तू अच्छी अच्छी हेयर स्टाइल सीख ले ताकि शादी में हमारी बना सके, क्योंकि हमको सम और तो मेकअप हम कर लेते हैं लेकिन हेयर स्टाइल का समझ में नहीं आता कि कैसे करें। <laughs> तो मैं उसको बोल रही थी कि तू सीख ले और मेरी है ना हर ड्रेस पे सुंदर सुंदर हेयर स्टाइल बनाना। तो ये यहाँ पे देखो क्या अपना ही ट्रांजिशन में लगी हुई है मम्मा, मैं ऐसे वीडियो खुद ही वीडियो शूट कर रही है वो, खुद ही उसने ट्राइपॉड लगाया है, कैसे लगाया है मुझे पता नहीं। देखो ट्रांजिशन वीडियो बना रही है वो <laughs> हाथ रख के फिर चुटिया आ गई उसमें, और फिर तीन चोटी बना के उसने एक चोटी बना दी। और ऊपर देखो जो छोटे और छोटे बाल थे ना वो तो ऐसे ही रह गए। तो ये थोड़ा सा बच्चे भी मेरे साथ साथ वीडियो बनाना सीख रहे हैं देखो। <laughs> तो उसने कुछ इस तरीके से मेरी चोटी बना दी। फिर मैं अनवी के ना जो पुराने गाउन थे वो देखने में लगी हुई थी, तो ये आ, कुछ कुछ उन पे देखो ये टूट गया था, तो मैंने इस पूरे को ही जो यहाँ पे ऐसे लगा हुआ था ना स्टिकर वो निकाल दिया। और इसमें भी देखो उसको ट्रांजिशन करना था कि मम्मा मुझे ऐसे ट्रांजिशन वीडियो बनाओ मेरा कि मैं ऐसे ड्रेस पहन लूँ। तो ये देखो उसका ट्रांजिशन। <laughs> मुझे तो बड़े ही मज़े आए उसको देख के, क्योंकि वो जल्दी जल्दी वो उसको पहन रही थी अपना वीडियो बनवाने के लिए। तो ये गाउन थे उसके जो छोटे हो गए, जिसका मैं अब सोच रही हूँ कि उसको सूट बनवा दूँ तो शादी में एटलीस्ट दो फंक्शन में तो पहन लेगी। और ये ना हमारे पुराने तकिए थे जो देखो कैसी हालत हो गई इनकी कि एकदम ही मतलब कूड़ा कचरा हो गया। लेकिन अब कोई नहीं, इनको हम थोड़ा सा, क्योंकि आज लाइट तो है नहीं और करने को कुछ है नहीं, तो सोचा कि चलो ये तकिए ही आज ठीक कर लिए जाएं। तो एक कुशन था और एक तकिया था। थोड़े से ना मेरे पास एक अन्वी का ही कोई सॉफ्ट टॉय था, उसका भी अंदर से काफ़ी सारा सामान निकला हुआ था, वो भी रखा हुआ था। तो मैंने सारे जो तकिए की रुई थी वो निकाली और मैंने और अन्वी ने दोनों ने मिलकर उस रुई को इस तरीके से ना तोड़ तोड़ कर फुलाने की कोशिश की। बाद में पिंकी दीदी ने मुझे बोला कि उसको कूटना भी पड़ता है, तब जाके वो एक जैसी बनती है। बाकी पहले मुझे पता नहीं था, वरना तो हम कूट भी देते इसको <laughs> क्योंकि इतना टाइम था हमारे पास कि हम इसको कूट दें, लेकिन मुझे पता नहीं था कि इसको कूटना भी पड़ता है। बट कोई नहीं, फिर भी काफ़ी फुले फुले से मेरे तकिए बने थे। तो यहाँ पे पूरी रुई को मैंने इस तरीके से पूरा खोल दिया। दोनों माँ बेटी लगी हुई हैं पूरा इसको खोलने में, और काफ़ी सारी हमने बातें की, दोनों बातें करते जा रहे थे और बीच बीच में ना वो बदमाशियों में भी लगी हुई थी। <laughs> तो बस ऐसे ही सारा टाइम पास किया हमने, क्योंकि लाइट नहीं है तो अब क्या किया जाए। लाइट नहीं का फ़ायदा हमने उठाया, वरना तो फ़ोन में, टीवी में, वीडियो एडिट में, अपलोडिंग में, दूसरे शॉर्ट्स देखने में, इन्हीं में पूरा मतलब टाइम चला जाता है। बोलो लाइट आ रही है तो अच्छी हवा है तो सो भी लेते हैं थोड़ा, लेकिन अब लाइट के बिना सोएं भी कैसे, तो इसलिए थोड़ा तो कुछ करना बनता है। तो यहाँ पे खूब सारा काम हुआ, थोड़ा ही नहीं बहुत सारा काम हमने किया है। तो देखो कुशन में से तो कुछ इस तरीके का माल निकला है, तो वो भी मैं फिल कर लूँगी। तो काफ़ी सही से ये सारे आ गए मेरे तकिए में। तो दो तकिए मेरे बन गए, जितना सामान था ना मेरे पास, एक तकिए डेढ़ तकिया मान लो, उसमें से सामान निकला था, लेकिन दो तकिए मैंने बना लिए, क्योंकि थोड़ा सा जो सॉफ्ट टॉय था उसका भी सामान निकला हुआ था, तो उसका भी मैंने फिर तकिए में ही डाल दिया और सिलाई कर दी और फिर इस पे लगा दिए कवर। तो आप भी अगर घर में ऐसे कोई कुशन हो या तकिए हो जो पुराने हो गए हैं, ऐसे एकदम चिपक जाते हैं ना कुशन्स भी, तो उनको फुलाने के लिए आप इस तरीके की टेक्निक अपना सकते हो, काफ़ी सही सा हो जाता है। बाकी इस बार मैं सोच रही हूँ कि कुशन के जब ऐसे करूँगी ना तो उसको कूट कर भी देखूँगी, जैसे पिंकी दी ने बताया था कि थोड़ा कूटोगे ना तो उसको वो फूल जाती हैं, रुई जो है वो एक जैसी हो जाती है, ऐसे गट्ठा गट्ठा सा नहीं बनता, इस एक, एक जैसी हो जाती हैं। तो वो भी मैं सोच रही हूँ कि इस बार जब करूँगी कुशन्स के तो उनको कूट लेंगे, तो थोड़ा सा एक आइडिया हो जाएगा ना कि कैसे क्या होता है। तो बस सारा जो सामान है उसको मैंने दूसरी भी एक पिलो कवर, जो भी कोई भी पुराना पिलो कवर जो आप यूज़ नहीं कर रहे हो ना, उसका आप जो नीचे का बेस है वो बना सकते हो। तो यहाँ पे मैंने पिलो कवर ही यूज़ किया है, जो कि मेरा बहुत ही पुराना सा था, उसको मैंने बेस बना लिया और उसके अंदर फिल कर दिया और फिर उसके टाँका लगा दिया। तो इस तरीके से कुछ आप आप भी कुछ नया कुछ ट्राई कर सकते हो। और लीजिए इसकी भी मैंने कर दी है सिलाई यहाँ पे। और अब क्या करेंगे, कवर चढ़ा देंगे और फिर मेरे तकिए जो हैं वो बिल्कुल तैयार हो गए हैं दोनों के दोनों। तो ये लीजिए दो तकिए तैयार हो गए। तो लाइट का जाने का फ़ायदा ये हुआ कि मेरे तकिए रेडी हो गए और एकदम फूल गए हैं। देखिए है ना, एकदम फूले फूले तकिए बिल्कुल रेडी हो गए हैं। मुझे तो बड़े मज़े आए। फिर मैं लेकर आ गई थी ये पंजीरी, आटे की पंजीरी एंड धनिया पंजीरी। और बच्चे जो हैं यहाँ पे देखो बदमाशियों में लगे हुए हैं, वो अब क्या करें उनको समझ में नहीं आ रहा था, तो दोनों बदमाशी में लगे हुए थे। तो <laughs> मैं तो अपना पंजीरी यहाँ पे एंजॉय करने वाली हूँ। और फिर शाम को निकली थी झांकी, तो झांकी पे ठाकुर जी थे, तो मैं अभी मम्मी जी लोग तो इनफैक्ट गए हुए थे मंदिर में झांकी देखने के लिए और हमको घर के बाहर ही झांकी दिख गई थी। तो झांकी जा रही थी, मैं बार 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 उसके पीछे जा रही थी, लेकिन वो आगे निकलते जा रहे थे। फिर उन वो रुके तो मैं फिर लेकर गई अपना कैमरा और शूट भी कर लिया और ठाकुर जी के दर्शन भी कर लिए। और ये बच्चे बड़े ही क्यूट लग रहे थे मुझे, राधा रानी और कृष्ण जी बने हुए थे। फिर मैंने बनाई कढ़ी, तो यहाँ पे पकौड़ी की कढ़ी मैं बनाने वाली हूँ और इसमें हल्दी, नमक, धनिया ये सब मैंने डाल दिया। लाल मिर्च का पाउडर भी नहीं डाला क्योंकि वो बाद में डालेंगे। और बेसन में फिर मैंने वही हल्दी, मिर्ची और नमक, उसके साथ अजवाइन डाला और फिर इसका एक बैटर बना लेंगे, पकौड़े बनाएंगे इसके, तो इसलिए बैटर बनाना ज़रूरी है। <laughs> तो बस चलिए फटाफट से अब पकौड़े निकाल लेते हैं। तो गरम किया तेल, उसमें डाल दिया ये पकौड़े और फिर इनको फ्राई कर लेंगे। और सेम कढ़ाई में फिर मैं कढ़ी भी अपनी पका लूँगी। तो पहले कढ़ी को पकाएंगे, उसके बाद उसमें पकौड़े डालेंगे। तो मैं क्या कर रही हूँ, क्योंकि दो दो बर्तन ना करने पड़े इसलिए <laughs> मैं सीधा कढ़ाई में पहले पकौड़े निकाल लेती हूँ। उसके बाद ये तेल भी मैं निकाल लूँगी जो कि बाद में हमको छौंक में काम आएगा। तो ये लीजिए हमारे पकौड़े तो बिल्कुल रेडी हैं। तो आज बिना प्याज लहसुन के कढ़ी मैं बना रही हूँ, इसलिए पकौड़ों में मैंने प्याज नहीं डाले। और ये तेल मैंने निकाल लिया यहाँ पे। और इस कढ़ाई में अब जाएगा हमारा जो बेसन वाला बैट घोल था, छाछ और बेसन का। तो ये लीजिए इसको अच्छे से पका लेंगे जब तक बॉयल नहीं आ जाता। और ये देखिए इसमें बॉयल आने लग गया है, तो अब इसको पकने देंगे काफ़ी अच्छे से। और फिर इसमें जाएंगी पकौड़ियाँ और फिर लगेगा इस पर तड़का। तो हमारी कढ़ी जो है वो पक चुकी है, तो इसमें पकौड़ियाँ हम डाल देंगे और फिर जो तड़का है वो तैयार कर लेंगे। तो तेल जो हमने निकाला था उसी में मैं डाल रही हूँ राई, मेथी, लौंग, कसूरी मेथी और उसके साथ सूखी लाल मिर्च और उसके साथ ही हरी मिर्च और कसी हुई अदरक या कूट कर भी डाल सकते हो। इसको अच्छे से पका लेना है। उसके बाद मैं डालूँगी यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च और जो नॉर्मल लाल मिर्च का पाउडर है वो। और उसके बाद ये टेस्टी सा तड़का जाएगा पकौड़े की कढ़ी के ऊपर और ये हमारी सुपर टेस्टी कढ़ी जो है वो बनकर रेडी हो जाएगी। बहुत ही टेस्टी लगता है ऐसे।
तड़का लगाने के बाद। तो आप भी इस तरीके से इंजॉय कर सकते हो कढ़ी पकौड़ा, वो भी बिना प्याज लहसुन। तो ये मेरी तो कढ़ी बिल्कुल रेडी है यहाँ पे। तो मेरा डिनर जो है बच्चों के साथ देखो अलग अलग रोटियां लेकर आई हूँ मैं। तुरई की सब्ज़ी है, बेसन वाली मिर्ची, कढ़ी और ये मासी की से दाल आई थी और रसगुल्ले <laughs> और साथ ही ये समा के चावल। तो बस मैं तो इंजॉय करने वाली हूँ, आप भी करो।